हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Super Sukhoi के infrared search and track system के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड मिलकर के इस समय जो dual band infrared search and track system है सुखोई 30 MKI का, इसको विकसित कर रहे हैं और अब ये अपने क्रूशियल ट्रायल को लगभग पूरा करने वाला है, जो कि माना जा रहा है कि 2024 में कंप्लीट कर लिया जाएगा। इसके बाद भारतीय वायुसेना के इनिशियल जो 84 Sukhoi 30 MKI fighter aircraft है, जिनको Super Sukhoi में अपग्रेड किया जाना है, उनमें इन infrared search and track system को इंटीग्रेट किया जाएगा। इसके पहले जो रिपोर्ट सामने निकल के आई थी उस पर कहा गया था कि हॉकर 800 एयरक्राफ्ट से इनकी टेस्टिंग चल रही है, जो कि क्रमशः पूरी हो चुकी है और अब जो फाइनल लेवल की टेस्टिंग है ये होने वाली है। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने मई 2018 में ही इसको जो मंजूरी है वो दे दी थी। और सबसे खास बात यहाँ पर ये रही थी कि 2018 से लेकर 2021 तक लगातार ये प्रोग्राम डिले को फेस करता रहा था, लेकिन अब ये अपने अंतिम दौर में पहुंच चुका है, जहां बहुत जल्दी इसको क्लियरेंस मिल जाएगी। अगर हम इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें आपको लॉन्ग रेंज का IR detection देखने को मिलेगा, वाइड फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिलेगा, हाई रेजोल्यूशन डिस्प्ले देखने को मिलेंगी, ऑटोमेटिक ट्रैकिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो 3D localisation है ये यहाँ पर देखने को मिलने वाला है और इससे जो पैसिव ट्रैकिंग कैपेबिलिटी है सुखोई 30 MKI fighter aircraft की, ये काफ़ी इन्हेंस हो जाएगी। अब Super Sukhoi प्रोग्राम की बात करें जिसका ये हिस्सा है, तो सिर्फ यही एक अपग्रेड नहीं मिलने वाला उनको, बल्कि वहाँ पर 51 मेजर अपग्रेड्स हमको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला जो अपग्रेड मिलने वाला है वो होगा fly by wire control system. जी हाँ, इसको एक नए जो fly by wire control system है उससे इक्विप किया जाएगा और इस सिस्टम के अपग्रेड होते ही सुखोई 30 MKI की जो मनूवरेबिलिटी है वो काफ़ी इन्हेंस होगी और जो हैंडलिंग है वो भी काफ़ी ईजी हो जाएगी। अगला जो बड़ा अपग्रेड मिलेगा, हालांकि इस पर भी हम डिटेल पे बात करेंगे, वो एवियोनिक्स सेक्शन पे होगा, जहां पर हम इसे उत्तम एसा रडार से जो इक्विप होते देखेंगे। इसमें बड़ी मल्टी फंक्शन डिस्प्ले हमें देखने को मिलेगी, IRST देखने को मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम देखने को मिलेंगे और इंजन एनहांसमेंट के बारे में भी इस प्रोग्राम में, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए चरणबद्ध तरीके से शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। अगर हम की कंपोनेंट्स की बात करें जो कि Super Sukhoi प्रोग्राम के अंतर्गत सुखोई 30 MKI में इंटीग्रेट किए जाने हैं, तो उसमें सबसे पहला होगा अपग्रेडेड वोरल्स, यानी VHF omni directional radio range and instrument landing system. इसको काफी सारे एनहेंसमेंट से गुजारा जाएगा, जिसके बाद सुखोई 30 MKI की जो नेविगेशन और लैंडिंग प्रिसीजन है ये काफी इन्हेंस होने वाले हैं और एडवर्स कंडीशन में भी ये एयरक्राफ्ट सेफली लैंड कर सकेगा। दूसरा बड़ा इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिलेगा एविएशन क्लॉक में। जो एविएशन क्लॉक है ये इंश्योर करेगी कि जो प्रिसीजन टाइम कीपिंग है वो बनी रहे, जो कि स्पेशलाइज एविएशन क्लॉक के माध्यम से होगी और ये किसी भी क्रिटिकल मिशन में जो मिशन कोऑर्डिनेशन है उसको बनाए रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। तीसरा होगा GPS splitter.
GPS splitter जो है बेसिकली ये GPS signal को जो वेरियस सिस्टम है उस पर एक्यूरेटली डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिसकी वजह से जो प्रिसाइज पोजीशनिंग है और नेविगेशन है वो हो पाता है और किसी भी मिशन के लिए यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अगला होगा integrated stand by instrument system. दोस्तों, इसमें जो अपग्रेड किया जाएगा उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि किसी भी प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट फेलियर की स्थिति में जो सेफ्टी है उसको ये एनहांस करेगा और एयरक्राफ्ट को सुरक्षित बनाए रखेगा। अगला जो बड़ा अपग्रेड हमें देखने को मिलेगा Super Sukhoi में वो होगा मिशन कंप्यूटर का। हम सब जानते हैं कि स्वदेशी तौर पे जो मिशन कंप्यूटर है ये सुखोई 30 MKI के लिए विकसित किए जा रहे हैं। इनके आने का सबसे बढ़िया बेनिफिट ये होगा कि जो क्रिटिकल मिशन डेटा है उनको ये काफ़ी आसानी के साथ और काफ़ी फास्ट तरीके से प्रोसेस और मैनेज कर सकेगा और इससे जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होगी। इसके बाद हमें सुखोई 30 MKI का जो डिजिटल हेडअप डिस्प्ले है इसमें भी कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। ये एक अपग्रेडेड हेडअप डिस्प्ले होगा और इससे बेसिकली जो डेटा प्रेजेंटेशन है और जो विजुअल डिस्प्ले है वो काफ़ी इन्हेंस होगी, जिससे पायलट को ज़रूरी जानकारियाँ जो हैं वो हेडअप डिस्प्ले पे देखने को मिल जाएंगी और इससे उनका जो कार्यभार है वो भी काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। इसके अलावा Super Sukhoi प्रोग्राम में हमें मॉडिफाइड ENGPS देखने को मिलेगा, यानी enhance navigation and geo spatial information system. इसको भी मॉडिफाई किया जाएगा या यूँ कह लें ये भी मॉडिफिकेशन से गुजरेगा, जिसका उद्देश्य होगा नेविगेशन और टारगेट आइडेंटिफिकेशन को इन्हेंस करना। इसके बाद हमें इंडिजिनस SSD VRS देखने को मिलेगा। जी हाँ, जो indigenous solid state digital video recording system है ये क्रूशियल फ्लाइट डेटा को रिकॉर्ड करेगा, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके अलावा हमें इंडिजिनस DMG देखने को मिलेगा, यानी डिजिटल मूविंग मैप जनरेटर, जो कि सिचुएशनल अवेयरनेस को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करने वाला है। और अगली चीज़ जिसके बारे में हम लोग काफ़ी अच्छे से जानते हैं वो है इंडिजिनस वेपन सिस्टम। सुखोई 30 MKI में हमें अलग अलग इंडिजिनस वेपन सिस्टम देखने को मिलेंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि सुखोई 30 MKI already Astra Mark 1 missile को कैरी करता है, अस्त्र मार्क 2 के ट्रायल चल रहे हैं और भविष्य में अस्त्र मार्क 3 देखने को मिलेगी। वहीं रुद्रम सीरीज की जो मिसाइल्स हैं ये भी हमें सुखोई 30 MKI jet का हिस्सा बनती दिखाई पड़ेंगी। रुद्रम 1 ऑलरेडी सर्विस में है और इसके बाद जो रुद्रम 2 और रुद्रम 3 है इसकी टेस्टिंग की जाएगी और ब्रह्मोस को भी ये कैरी करते हैं। और भी कई इंडिजिनस वेपन सिस्टम है जिसमें प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशन हो गए, गाइडेड मिसाइल्स हो गई, ये सभी सुखोई 30 MKI का हिस्सा बनने वाली हैं, जिससे हम ये कह सकते हैं कि इसकी जो ओवरऑल कैपेबिलिटी है आने वाले भविष्य में काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी। इसके बाद सुखोई 30 MKI को इंडिजिनस IFF system देखने को मिलेगा, यानी आइडेंटिफिकेशन फ्रेंड और फो सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी सारे अपग्रेड के साथ में आएगा और इसमें अधिकतर जो इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है वो इम्प्रूव करी जाएगी, जिससे आइडेंटिफिकेशन और कम्युनिकेशन काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होने वाला है। इसके बाद हमें वैक्स देखने को मिलेंगे, यानी वॉइस एक्टिवेटेड कॉकपिट सिस्टम, जो कि पायलट का जो कार्यभार है उसे काफ़ी आसान करेंगे, क्योंकि पायलट का जो कम्युनिकेशन है इसको ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रीमलाइन कर देंगे।
और हम सब जानते हैं कि उत्तम एसा रेडार भी सुखोई 30 MKI का अपग्रेड का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होगा और इसके लिए बाकायदा एक स्केल अप उत्तम एसा रेडार विकसित किया जा रहा है, जो कि 1900 से ज़्यादा TR modules के साथ देखने को मिलेगा, जिससे कि इसकी टारगेट को डिटेक्ट करने की और टारगेटिंग कैपेबिलिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होने वाली है। इसके अलावा इसमें हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि पायलट की सिचुएशनल अवेयरनेस को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगा, क्योंकि ये जो हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम है ये बेसिकली जो क्रिटिकल डेटा है इसको प्रोजेक्ट करेगा हेलमेट के वाइजर पे ही, और इससे पायलट का जो कार्यभार है वो काफ़ी ज़्यादा आसान होने वाला है। अगर हम दूसरे मेजर मॉडिफिकेशंस की बात करें तो सुखोई 30 MKI को अपग्रेडेड रेडियो एल्टीमीटर से इक्विप किया जाएगा। ये जो इम्प्रूव्ड रेडियो एल्टीमीटर है ये बेसिकली सेफ्टी को एनहेंस करेगा, खासकर अगर हम लो एल्टीट्यूड फ्लाइट की बात करें। इसमें हमें बिगर साइज की जो मल्टी फंक्शन डिस्प्ले है जो कि टच बेस्ड होंगी वो हमें देखने को मिलेंगी, और ये जो बड़ी मल्टी फंक्शनल डिस्प्ले है ये बेसिकली डेटा को एक्सेस करने और कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा सहायता प्रदान करेंगी। इसके अलावा हमें वॉइस एक्टिवेटेड इनपुट्स भी देखने को मिलेंगे, जो कि कॉकपिट ऑपरेशन को काफ़ी स्ट्रीमलाइन करेंगे और पायलट्स के लिए डेटा को एक्सेस कर पाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। इसमें हमें इन्हेंस्ड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर स्वीट देखने को मिलेगा और ये जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर स्वीट है ये भारत में विकसित किया जाएगा, जो कि बेसिकली एयरक्राफ्ट की सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। इसमें हमें इंडिजिनस BSC देखने को मिलेगा, जिसका मतलब ये है कि built in health checkup system और इसके अलावा जो मॉनिटरी सिस्टम है ये भी इसमें शामिल किए जाएंगे, जो कि एयरक्राफ्ट के मेंटेनेंस में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियोज हमें देखने को मिलेंगे, जो कि सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनहेंस्ड FOR देखने को मिलेगा, यानी फॉरवर्ड ऑब्जर्वर रेडार, जो कि बेसिकली टारगेट एक्विजिशन और ट्रैकिंग कैपेबिलिटी को काफ़ी इनहेंस करेगा। नया लेजर डेजिग्नेशन पॉड हमें देखने को मिलेगा, जो कि बेसिकली जो लेजर गाइडेड म्यूनिशंस हैं इनको डिप्लॉय करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। Infrared search and track system देखने को मिलेगा, फ्लाइट डेटा ट्रांसफर यूनिट देखने को मिलेगी और एडवांस टैकम देखने को मिलेगा, यानी टैक्टिकल एयर नेविगेशन सिस्टम हमें देखने को मिलने वाला है। तो ये वो कुछ मेजर अपग्रेड्स हैं जो कि हमें सुखोई 30 MKI programme का हिस्सा बनते दिखाई पड़ेंगे। अब इंजन्स की बात करें तो इंजन को लेकर के हम लोग एक बात पहले अच्छे से जानते हैं कि कोई नया इंजन देखने को नहीं मिलेगा। जो AL-31 है इन्हें अपग्रेड के साथ इस्तेमाल किया जाना सुनिश्चित किया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए।